हरे कृष्णा, मैं अतुल्य निमाई दास एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं Unlock Numerology में। ये वीडियो डेडिकेटेड है उन लोगों के लिए जो ये जानना चाहते हैं कि आखिर वो कौन से नंबर्स हैं जो हमारे लाइफ में पैसे और हमारी Growth से रिलेटेड है। जी हाँ, हर इंसान लाइफ के अंदर पैसा कमाना चाहता है और ग्रो करना चाहता है। ग्रो चाहे प्रोफेशनल हो, चाहे पर्सनल लाइफ में हो, चाहे आप किसी स्किल को ग्रो करना चाहते हो, या आप अपने पैसे को ग्रो करना चाहते हो, या आप अपने स्टेटस को ग्रो करना चाहते हैं, या फिर बिजनेस के अंदर ग्रो करना चाहते हैं, या जॉब में आप ग्रो करना चाहते हैं, प्रमोशंस चाहते हैं। बहुत से लोग ये प्रश्न करते हैं, ये क्वेश्चन करते हैं कि हम जॉब में हैं, पिछले दस साल से हैं, परंतु लास्ट पाँच छह साल से हमारा कोई प्रमोशन ही नहीं हुआ। तो ऐसा क्यों हो रहा है कि प्रमोशन नहीं होता, Growth नहीं होती? पैसा आ रहा है, Growth नहीं हो रही, Growth हो रही है पर पैसा आता है पर वो चला जाता है, कहां खर्च हो जाता है पता ही नहीं लगता। तो ये दोनों चीजें क्या आपस में बड़ी जुड़ी हुई हैं। तो आज हम एक ऐसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट की बात करेंगे, ऐसे इंपॉर्टेंट दो ऐसे नंबर्स की बात करेंगे जो हमारे लिक्विड कैश और हमारी Growth से रिलेटेड है। इस वीडियो के अंदर उन दोनों को, उन दो नंबर्स को समझाते हुए मैं आपको यह भी बताऊंगा कि वास्तु का भी किस तरीके से हमारी डीओबी से रिलेशन है। एलपीजी आपने देखा है, लोशो ग्रिड आपने देखा है, कुछ इस तरीके का दिखता है, ठीक है। ये नंबर्स इसी तरीके से इन्हीं जगहों पे भरे जाते हैं, ये आपको पता है। जो पहली बार आए हैं उनको मैं बता देता हूं कि ये जो नंबर्स हैं ये हमारी डीओबी के नंबर्स हैं, उन्हें हम यहां पर भरते हैं। और भी कुछ नंबर्स होते हैं, जैसे कि हमारा ओरिजिन नंबर हो गया, हमारा मास्टर नंबर हो गया, हमारा एंजल नंबर हो गया। अब वो कौन से नंबर्स होते हैं वो आप हमारे पुराने वीडियोस देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, उन डिस्क्रिप्शन, उस वहां डिस्क्रिप्शन में जाके आप उन वीडियोस को एक बार देख लीजिए। आज हमारा फोकस जो है वो सिर्फ उन दो नंबर्स पे है जो हमारे पैसे और हमारी Growth से रिलेटेड है। बहुत इंपॉर्टेंट नंबर्स हैं। वैसे तो सारे नंबर्स आपस में कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं पैसे, Growth, लाइफ से रिलेटेड हैं, पर ये जो दो नंबर्स हैं जिनकी हम बात करने वाले हैं आज, वो स्पेसिफिकली इसी चीज से रिलेटेड है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, एंड तक देखिएगा। कई चीजें इसमें मैं बताने वाला हूं, रेमेडीज भी बताऊंगा कि इन नंबर्स अगर आपके पास नहीं है तो इनकी क्या रेमेडीज हम कर सकते हैं, कैसे इन नंबर्स को बैलेंस कर सकते हैं, ठीक है। तो मिस मत करिएगा, देखते रहिए। अब जैसे अगर हम एक एलपीजी ले लेते हैं, ये लोशो ग्रिड हमारे सामने है। अब ये जो लोशो ग्रिड है ये डायरेक्शंस भी होते हैं, एक्चुअली ये वास्तु से भी रिलेटेड है। numerology और वास्तु दोनों आपस में बहुत क्लोजली रिलेटेड है। अब वो रिलेशन क्या है? वो रिलेशन ये है कि ये जो लोशो ग्रिड है इसमें ये नंबर्स जो हैं इन डायरेक्शंस को रिप्रेजेंट करते हैं।
जैसे आप देख सकते हैं नौ नंबर साउथ को रिप्रेजेंट करता है, दो नंबर साउथ वेस्ट को रिप्रेजेंट करता है, चार नंबर साउथ ईस्ट को रिप्रेजेंट करता है, तीन नंबर ईस्ट को करता है, आठ नंबर नॉर्थ ईस्ट को करता है, एक नंबर नॉर्थ को करता है, छह नंबर नॉर्थ वेस्ट को करता है, सात नंबर वेस्ट को करता है और पाँच नंबर जो है वो सेंटर को रिप्रेजेंट करता है। तो हम जिन दो नंबर्स की आज बात करने वाले हैं वो दो नंबर्स हैं चार और तीन। ये चार और तीन जो साउथ ईस्ट और ईस्ट डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करते हैं, इन्हें हम numerology के अंदर या वास्तु के अंदर आप ये कह लीजिए, इन्हें हम वुडन एलिमेंट कहते हैं। ये वुडन एलिमेंट के अंदर आते हैं चार और तीन नंबर, और डायरेक्शंस कौन सी आ गई? और साउथ ईस्ट। तो हम ओवरऑल इसको स्टडी करेंगे, इसलिए मैं बता रहा हूं कि ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। इसको हम तीनों एंगल से देखेंगे, numerology से भी, वास्तु से भी और एलिमेंट वाइज भी हम इसको देखेंगे कि किस तरीके से अगर हमारे पास ये नंबर्स नहीं है तो हम कैसे अब इन नंबर्स को बैलेंस कर सकते हैं। तीन नंबर जो होता है वो मैंने अपने पहले भी वीडियो में बताया, आज थोड़ा सा और एक्सप्लेन करूंगा। तीन नंबर जो है वो लिक्विड कैश को दर्शाता है कि हमारे पास लिक्विड कैश आ रहा है कि नहीं आ रहा। 80 टू 90 परसेंट लोग जिनके पास तीन नंबर नहीं होता उनके लिक्विड कैश की प्रॉब्लम होती है। पैसा या तो आता नहीं है, अगर आता है तो कैसे खर्च हो जाता है, कहां खर्च हो जाता है, हमें पता ही नहीं लगता। तो तीन नंबर जो है अपने आप में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तीन नंबर क्रिएटिविटी को भी दर्शाता है। अगर तीन नंबर नहीं है तो आदमी क्रिएटिवली सोच नहीं पाता या अपने काम को क्रिएटिवली नहीं कर पाता। तो अगर आपके पास तीन नंबर है और आप क्रिएटिव फील्ड में जाना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं, आपको अच्छा सपोर्ट मिलेगा। और आपके पास तीन, तीन नंबर अगर नहीं है तो प्रॉब्लम आ सकती है। ठीक है, तो क्या क्या बताया मैंने आपको? लिक्विड कैश की प्रॉब्लम आ सकती है, क्रिएटिविटी की प्रॉब्लम आ सकती है, हो सकता है हंड्रेड परसेंट कुछ नहीं, परंतु 80 टू 90 परसेंट ये देखा गया है कि अगर तीन नंबर एब्सेंट है तो कहीं ना कहीं एजुकेशन में भी प्रॉब्लम आई होगी, या तो एजुकेशन बीच में छूट गई होगी या फिर बहुत ज्यादा एजुकेशन नहीं कर पाए, मतलब ग्रेजुएशन तक ही सीमित रह के सीमित होकर रह गए। क्योंकि गुरु का नंबर है तीन नंबर, तो वो ज्ञान भी प्रदान करता है, ज्ञान का भी उसको एक सपोर्ट मिलता है तीन नंबर से। दूसरी तरफ चार नंबर, चार नंबर जो है वहीं पे, जैसे तीन नंबर तो क्या हो गया, क्रिएटिव से रिलेटेड हो गया, नॉलेज से रिलेटेड हो गया, लिक्विड कैश से रिलेटेड हो गया। अब अगर हम चार नंबर पे जाते हैं तो चार नंबर जो है वो मटेरियलिस्टिक नंबर है। ठीक है, जो भी लोग जिनका जन्म चार तारीख को हुआ है, चार तेरह बाईस से इकतीस को हुआ है, कहीं ना कहीं वो मटीरियलिज्म से बहुत ज्यादा अट्रैक्टेड रहते हैं या फिर मटीरियलिस्टिक उनकी अप्रोच होती है, उन्हें अच्छी लगती है मटीरियलिस्टिक चीजें, गाड़ी, बंगला, पैसा, ये सारी चीजें। ठीक है, तो चार नंबर Growth का भी नंबर है। अगर चार नंबर आपके पास है तो आप जिस भी फील्ड में काम कर रहे हैं उसमें आपको एक अच्छी Growth मिल सकती है। पर अगर आपके पास चार नंबर नहीं है तो आप देखिएगा कि आपको Growth में प्रॉब्लम आएगी। आप काम बहुत अच्छा कर रहे हैं, अच्छा रिजल्ट दे रहे हैं, अच्छा इनपुट निकाल के दे रहे हैं अपनी कंपनी के लिए, या बिजनेस में मेहनत बहुत ज्यादा कर रहे हैं, परंतु क्या हो रहा है कि Growth में प्रॉब्लम आ रही है। तो ये जो चार और तीन नंबर का कॉम्बिनेशन है इसे वुडन एलिमेंट कहते हैं। और अगर वुडन, और कई लोगों के ये देखा गया है कि वुडन एलिमेंट पूरा का पूरा मिस होता है, पर वो सीक्रेट नंबर्स में भी आ सकता है। अब कई लोग होंगे 2000 या 2000 के बाद जिनका जन्म हुआ है, वो कहेंगे जी हमारे तो बिल्कुल ही मिसिंग है, पर हमारे तो Growth अच्छी आ रही है, हमारे तो लिक्विड कैश की भी प्रॉब्लम नहीं है। तो आप हमारा वो वीडियो देख लीजिए, क्योंकि उसमें मैंने बताया कि सीक्रेट नंबर्स जो बहुत इंपॉर्टेंट है 2000 या 2000 के बाद जिनका जन्म हुआ है उनके लिए, तो हो सकता है वो सीक्रेट नंबर में आपको चार और तीन मिल जाए। मीनवाइल अगर आप सारा अपना एनालाइज कर कर ये देखते हैं कि चार और तीन दोनों ही मिस है, इसका मतलब पूरा का पूरा वुडन एलिमेंट आपका मिस है, तो हमें लिक्विड कैश और Growth से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आ सकती है। कई लोगों के पास या तो चार होगा, तीन नहीं होगा, तीन होगा या चार नहीं होगा, तो उस केस में क्या है, फिफ्टी परसेंट तो आपको वुडन एलिमेंट का सपोर्ट है, यानी कि कुछ तो सपोर्ट मिला है, फिफ्टी परसेंट काफी कुछ होता है। पर अगर आपके पास मिसिंग है, आप चाहते हैं कि नहीं मैं तो पूरा वुडन एलिमेंट चाहता हूं क्योंकि Growth भी इंपॉर्टेंट है, money भी इंपॉर्टेंट है, दोनों ही चीजें इंपॉर्टेंट है, ठीक है, हमें money भी चाहिए, हमें उसमें Growth भी चाहिए, या हमें Growth हमें मिल रही है तो money जो फ्लो है वो हमें चाहिए। ऐसा नहीं हम चाहते कि हमारे पास पैसा है और वो निकल जाए हमारे हाथ से, पता नहीं कहां चला गया, कैसे खर्च हो गया। अब हमें ये देखना है कि इनके लिए हम रेमेडीज क्या कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज वो है, सॉल्यूशंस क्या है इसके। तो तीन नंबर जो है उसके लिए आप क्या रेमेडीज कर सकते हैं। ईस्ट डायरेक्शन, सबसे पहले मैं पूरे वुडन एलिमेंट के लिए आपको रेमेडीज बताता हूं। चार और तीन, जिसका चार और तीन पूरा ही मिस है उसको क्या करना है। साउथ ईस्ट और ईस्ट, इन दोनों डायरेक्शन के अंदर आप अपने घर पर प्लांट्स लगा सकते हैं। लकड़ी, वुडन एलिमेंट है ना, प्लांट्स क्या है, लकड़ी है, तो वो प्लांट्स लगा सकते हैं, छोटे पौधे। हम जैसे छत पे लगाते हैं, कई लोग अपनी छत के ऊपर लगाते हैं, घर के अंदर भी लगाते हैं। अगर आप घर के अंदर आपके पास ईस्ट या साउथ ईस्ट डायरेक्शन में जगह नहीं है लगाने की, तो आप क्या कर सकते हैं, आप अपनी छत पर ईस्ट और साउथ ईस्ट एरिया के अंदर पूरा ये अपना गार्डन क्रिएट कर सकते हैं, तो वो एलिमेंट बैलेंस होता है। अगर आपके पास ऐसा कुछ अवेलेबिलिटी है, कोई ऐसा जुगाड़ है आप कह सकते हैं, तो आप इस एरिया को वुडन फ्लोरिंग करा दीजिए, वो भी अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट रेमेडी हो जाएगी आपके लिए। ईस्ट और साउथ ईस्ट जो जोन है उस पूरे जोन को आप वुडन फ्लोरिंग करा सकते हैं। या फिर आप ईस्ट साउथ ईस्ट जोन के अंदर, दोनों में से किसी के अंदर भी ग्रीन बल्ब लगा सकते हैं। जैसे वो नाइट बल्ब्स नहीं आते, वैसा एक बल्ब वहां लगा दीजिए जो 24 घंटे जलता रहे। ये आप छत पे भी लगा सकते हैं या किसी कमरे में भी लगा सकते हैं। तो ये तो बात करी हमने वास्तु के, कि वास्तु के क्या आप कर सकते हैं उपाय। ध्यान रखिएगा कि वो जो पौधे आप लगा रहे हैं उनका देखरेख, उनकी देखभाल आपको अपने हाथ से स्वयं करनी होगी। ऐसे नहीं कि आपने बस पटक दिया, बोल दिया, नौकर को बोल दिया अरे यार रख दिया यार वहां पे, या आप अपनी वाइफ को बोल दिया, या अपने हस्बैंड को बोल दिया, अपने बच्चों को बोल दिया कि ठीक है वहां रख तो दिए, अरे भाई उसको देख लिया करो पानी वानी, नहीं, आपको स्वयं, क्योंकि आपके मिसिंग है ना, तो आपको उनसे जुड़ना पड़ेगा, वुडन एलिमेंट से जुड़ना पड़ेगा, तभी तो आपको बैलेंस करेंगे लाइफ के अंदर। तो ये चीज ध्यान रखिएगा कि आपको स्वयं उसकी हेल्प कर, मतलब उसकी देखरेख करनी पड़ेगी, ठीक है। अब हम numerology की बात करते हैं। numerology के क्या रेमेडीज कर सकते हैं आप। आप सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, पांच मुखी रुद्राक्ष धारण कर सकते हैं। एक काला धागा ले लीजिए, उसके अंदर एक पांच मुखी रुद्राक्ष पहन लीजिए। पांच मुखी रुद्राक्ष की कोई माला है आपके पास तो आप वो पहन लीजिए, कोई ब्रेसलेट है तो आप वो भी पहन, पहन सकते हैं। उसके अलावा क्या कर सकते हैं, सैफरन तिलक लगा सकते हैं। केसर जो आता है, खाने वाला केसर जो हम खीर में डालते हैं, उसका तिलक लगाएं, ठीक है। एक दो पत्ती ले लीजिए, उसमें एक दो बूंद ले लीजिए, हल्का सा रगड़ के उसको और अपने माथे पे रोज लगा लिया करें। जरूरी नहीं कि एक बार में पूरी पत्ती गायब, नहीं, वो तो काफी दिन चलेगी। एक, एक उसकी जो पत्ती होती पतली सी, वो भी काफी दिन तक चल जाएगी। तो एक दो ले लीजिए, उसको किसी डब्बी में डाल के हल्का सा एक दो चार बूंद डाल के उसको हल्का रगड़ के, जैसे मैंने चंदन का तिलक लगा रखा है उसी तरीके से आप उसका एक हल्का सा, चाहे वो दिखे ना, जरूरी नहीं कि दिख रहा है, पर एक इंप्रेशन तो आपके आएगी, आपके सबकॉन्शियस में है कि हाँ मैंने केसर का तिलक लगाया है, यूनिवर्स को पता है, इस नेचर को पता है कि हाँ केसर का तिलक लगाया गया है। अगर आपके चार नंबर नहीं है तो आप नॉनवेज भी मत खाइएगा, क्योंकि चार नंबर जिसके नहीं होता, अगर वो नॉनवेज खाता है तो उसको और ज्यादा प्रॉब्लम आती है growth के अंदर, ये चीज ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब दो और इंपॉर्टेंट चीजें आपको बताता हूं, रेमेडीज बताता हूं। अगर आपके चार नंबर नहीं है तो वुडन एलिमेंट का तो मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है, पेड़ पौधों का बता दिया, पांच मुखी रुद्राक्ष का आपको बता दिया, वो भी लकड़ी है, वो भी आपने धारण कर लिया तो उसका भी एक आपको अच्छा सपोर्ट मिल गया। साउथ ईस्ट एरिया जो चार नंबर है उसमें आप क्या कर सकते हैं, अगर आपके चार नंबर मिसिंग है तो वहां सिक्कों की एक पोटली रख सकते हैं आप, सिक्कों की पोटली, ठीक है, क्योंकि मटीरियल growth का नंबर है, ठीक है, तो वहां आपने क्या कर लिया, सिक्कों की एक पोटली रख ली उस पर्टिकुलर एरिया में, साउथ ईस्ट में कहीं पर भी आपके कोई कमरे में मान लो कोई अलमारी है या कोई ड्रॉर है या कुछ है, वहां पे उसके अंदर आपने सिक्के ले लीजिए, कुछ बीस के ले लीजिए, दस के ले लीजिए, पांच के ले लीजिए, दो एक के, ऐसे इकट्ठा करके इक्कीस सिक्के या ग्यारह सिक्के ले लीजिए, उसकी एक छोटी सी पोटली बनाइए और उसको वहां रख दीजिए। money के लिए एक चीज और बता देता हूं आपको, अगर पैसों का कुछ प्रॉब्लम आ रहा है तो नॉर्थ के अंदर, ठीक है, वो हो वैसे नॉर्थ एक नंबर का जोन है, पर नॉर्थ के अंदर एक, एक रेमेडी मेरे दिमाग में आ गई तो मैं आपको बता देता हूं। नॉर्थ जोन के अंदर आप गोल्डन टेम्पल की फोटो लगा लीजिए, रात वाली फोटो, दिन वाली नहीं। आप गूगल पे जाइए, टाइप कीजिए Golden Temple Amritsar night view, तो उसमें आपको दिखेगा कि गोल्डन टेम्पल है, उसकी छाया भी क्या कर रही है, उस पानी पे पड़ रही है। दोनों वो पूरी कंप्लीट फोटो आप उसका निकाल लीजिए प्रिंट कलर्ड, उसको लैमिनेट करा के या फ्रेम करवा के आप अपने नॉर्थ जोन में उसको लगा सकते हैं, तो वो भी आपको पैसे के मामले में हेल्प करेगा। तो ये कुछ रेमेडीज हैं जिससे हम बैलेंस कर सकते हैं इन दोनों नंबर्स को। और येलो कलर पहनिए, येलो तीन नंबर का कलर है, गुरु का कलर है, तीन नंबर एब्सेंट है, आपके मिसिंग है, तो आप कलर येलो ज़्यादा से ज़्यादा पहन सकते हैं अपने डेली यूज़ में। थर्सडे है, थर्सडे को तो ज़रूर पहनिए येलो कलर, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हरे कृष्ण महामंत्र का जाप करिए, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। ये मंत्र आपको बहुत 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 हेल्प करेगा बॉडी लेवल पर, माइंड लेवल पर और सोल लेवल पर, तीनों लेवल पर ये मंत्र आपको बहुत जबरदस्त तरीके से हेल्प करेगा। चाहे आपके कोई भी नंबर मिस हो, ये तो ऐसी रेमेडी है, यूनिवर्सल रेमेडी है, चाहे आपके कोई भी नंबर मिस हो, उस नंबर की रेमेडी के लिए आपको ये यूज में आ जाएगा। आपका मान लीजिए आपके चार और तीन के अलावा, या चार और तीन में से कोई भी एक नंबर मिस है, या दोनों मिस है, या पांच, उसके अलावा पांच भी मिस है, या आठ भी मिस है, कितने भी नंबर मिस हो, अगर ये हरे कृष्ण महामंत्र आप अपनी लाइफ में जोड़ लेते हैं तो ये आपको ओवरऑल Growth में हेल्प करेगा। आप देखिएगा, खुद देखिएगा, एक महीना 108 बार जपिए डेली, मन में नहीं जपना, बोल कर जपना है, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। इसे आप नीम की माला पे कर सकते हैं, स्फटिक की माला पे कर सकते हैं, चंदन की माला पे कर सकते हैं। तुलसी माला पे अभी मत करिएगा, तुलसी माला के कुछ नियम होते हैं इसलिए अभी मत करिएगा। रुद्राक्ष की माला पे मत करिएगा, ये सिर्फ इन तीन ही माला पे कर सकते हो आप, नीम, चंदन या स्फटिक। अगर नहीं आपके पास माला तो आप उंगली पे भी काउंट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। या फिर ऑनलाइन आप डिजिटल काउंटर्स आते हैं, ठीक है, वो ऐसे उंगली में फिक्स हो जाते हैं, उसमें बटन पे आप गिनती कर सकते हैं। एक बार बोला हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, दबा दिया, एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, ऐसे करके 108 बार बोलना है, सुनना है, बोलना है, सुनना है। इस मंत्र में इतनी ताकत है, इस मंत्र में इतनी जबरदस्त पावर है कि पूरे ब्रह्मांड की जो पॉजिटिव एनर्जी है वो आपकी तरफ अट्रैक्ट होना शुरू हो जाएगी। ये विद इन अ मंथ आप इस चीज को एनालाइज करना शुरू कर देंगे। तो I hope कि इस वीडियो से आपको काफी चीज सीखने को मिली होगी, काफी हेल्प मिलेगी। और भी अगर आप ब्रेसलेट अगर आप लेना चाहते हैं, रुद्राक्ष अगर आपको चाहिए तो आप हमसे ले सकते हैं। नंबर्स आपके सामने आ रहे हैं, इन पे आप कॉल करके या व्हाट्सएप करके पूछ सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा और भी कुछ स्पेसिफिक आपको पूछना है या कंसल्टेशन लेनी है तो भी आप इसी नंबर पे व्हाट्सएप या कॉल कर सकते हैं। और उसके अलावा हमारा कोर्स आ रहा है, बहुत जल्द हम नेक्स्ट बैच स्टार्ट करने वाले हैं प्रोफेशनल numerology का। अगर आप न्यूमरोलॉजिस्ट बनना चाहते हैं, इस फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हैं, तो हम आपको ट्रेन करेंगे। तो उसके लिए भी आप इन्हीं नंबर्स पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। कोई भी प्रश्न है तो आप पूछ सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। हमारे जो और वीडियोस हैं जिनमें आप इस वीडियो से रिलेटेड, Missing Numbers से रिलेटेड कोई लिंक है तो वो हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। So thank you so much, God bless you all, all the best, Hare Krishna.